नमस्कार, आप देख रहे हैं Eknews24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। देश में इस वक्त चुनाव का माहौल बना हुआ है। प्रथम चरण का चुनाव संपन्न हो चुका है और अगले साल यानी कि 2025 में बिहार में विधानसभा का चुनाव होने वाला है। ऐसे में जितने भी राजनीतिक दल हैं, सभी पार्टियां जनता से बड़े-बड़े वादे कर रहे हैं। ऐसे में बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav भी कहां पीछे रहने वाले हैं। tejashwi yadav भी लगातार एक्टिव नजर आ रहे हैं, वो लगातार जनसभा कर रहे हैं, चुनावी प्रचार कर रहे हैं और इस दौरान tejashwi yadav ने एक जनसभा को संबोधित करते हुए बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar को एक बार फिर से उन्होंने निशाने पर लिया और उन्होंने nitish kumar को जिम्मेदार ठहराया है कि nitish kumar की वजह से tejashwi yadav ज्यादा रोजगार नहीं दे पाए, वरना tejashwi yadav और अधिक रोजगार देते। और साथ ही tejashwi yadav ने भी बड़ा ऐलान किया है। तो चलिए अब खबर में विस्तार से जानेंगे कि आखिर nitish kumar पर निशाना साधते हुए बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav ने क्या कुछ कहा और साथ ही उन्होंने कौन सा बड़ा ऐलान किया है। चिलचिलाती धूप के बीच नेता प्रतिपक्ष सह पूर्व डिप्टी सीएम tejashwi yadav ने बरारी के जागेश्वर उच्च विद्यालय के मैदान में चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने लोगों से महागठबंधन के प्रत्याशी तारिक अनवर को वोट देने की अपील की। तेज धूप के बीच अपने पिता lalu yadav के अंदाज में बीच-बीच में मजाकिया लहजे में भी भाषण देकर उमस भरी गर्मी में सुनने आए लोगों को कुछ देर तक के लिए बांधे रखा। उन्होंने कलम व तलवार पर अपने संबोधन में कहा कि नौकरी मिलने से फट से शादी हो जाता है और फसाद करने वालों को जेल की हवा खानी पड़ती है। साथ ही थाने व वकील को भी चढ़ावा देना पड़ता है, जिससे कोई लड़की ऐसे लड़के से शादी करना पसंद नहीं करती है। साथ ही उन्होंने nitish kumar पर तंज कसते हुए कहा कि उनके चाचा नहीं पलटते तो 10 लाख और नौकरी देते। भाजपा में शामिल होने पर भ्रष्टाचार वॉशिंग मशीन में धुल जाता है, कहते ही लोगों ने जमकर ठहाके लगाए। वहीं ईडी से लालू नहीं डरे तो उसका बेटा क्या डरेगा के भाषण के अंदाज पर लोग ठहाके लगाते नजर आए। tejashwi yadav ने बीजेपी को निशाने पर लिया और बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar पर भी उन्होंने जमकर तंज कसा। उमस भरी गर्मी के कारण सभा स्थल पर भीड़ कम देखी गई। हेलीकॉप्टर से उतरते ही मैदान में लोगों की भीड़ जुटी। तपती धूप के कारण आधे से अधिक मैदान खाली था। लोग मंच के आगे बने टेंट व पेड़ की छांव के नीचे भाषण सुनते नजर आए। इसके साथ ही tejashwi yadav ने मंच से फिर से नौकरी देने की बात दोहराई। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार बनती है तो हम 15 अगस्त से 1 करोड़ नौजवानों को सरकारी नौकरी देने का काम करेंगे। रक्षाबंधन पर बहनों को 1 लाख रुपए का गिफ्ट भी भेंट किया जाएगा।
तो जैसा कि आपने सुना, tejashwi yadav ने भारतीय जनता पार्टी समेत बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar को निशाने पर लेते हुए उन्होंने जनसभा में कही कि यदि nitish kumar यानी कि उनके चाचा पलटी नहीं मारते तो tejashwi yadav 10 लाख और रोजगार देते। साथ ही उन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर तंज कसते हुए कहा कि जितने भी भ्रष्टाचारी लोग होते हैं, जब वो बीजेपी में शामिल होते हैं तो उनका जो भ्रष्टाचार है वो वॉशिंग मशीन में धुल जाता है। आगे उन्होंने बड़ा ऐलान किया, उन्होंने कहा है कि यदि देश में उनकी सरकार बनती है तो वो एक करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे और 15 अगस्त से ही वो ये काम शुरू कर देंगे और रक्षाबंधन के मौके पर वो बहनों को बतौर गिफ्ट वो एक लाख रुपए देंगे। अब देखना दिलचस्प ये रहेगा कि tejashwi yadav के इस वादे पर देश की जनता एवं बिहार की जनता कितना भरोसा जताती है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल eknews24 को सब्सक्राइब कर लें। यदि आप हमें Facebook पर देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।